मैं उस मां को साधर परणाम करता हूँ, क्योंकि आज उस मां पर क्या गुजर रही होगी, क्योंकि मैं सिदार्थ बाबा के मां से भी मिला था, जर फाइनल में में गया था तो, बड़ी प्यारी है वो, और मां हम सब हैं आपके संथ, बिल्कुल आपने से रहिए कि हाँ, एक बेटा गया है, ठीक है, अब इश्वार को क्या मंजूर था नहीं जानता, बट बहुत सारे बेटे आपके हैं, जो आपके त्यार के लिए हमेशा खड़े रहेंगे, तो दिल से एक दुख भरी बात है, क्या बोल सकता है, नमस्ते प्रणाम हम के साहिए लाल यादो, सब के प्रणाम करना हूँ, आज सुबह आँख खुलते ही, इतनी दुख भरी, मैसेज मिला मुझे कि समझ में नहीं आया कि हम क्या करें, सिजन 13 में, वीक पोस के सिजन 13 में, हमारे बहुत अजिज मित्र, और हमारे दोस्त भी, और एक बड़े भाई की तरह, सिधार सुकला जी का जब निल सुनने को मिला तो, अकीनी नहीं हो रहा था, खुद पे कि ऐसा हो सकता है, क्योंकि मैं सिजन 13 में, हमारी लड़ाईयां भी, दोनों भाईयों के हुई, वो प्यार के लड़ाईयां थी, और मैं जब सिजन 13 के, बिक बुस से बाहर आ रहा था, तो सबसे ज़्यदा अफसोस सिदार सुखला जी को ही हुआ था, तो कि मैंने को बाबा बोलता था, और हमारी कोई पहले से पर्चे नहीं थी, बिक बुस के सिजन 13 में हमारी मुलकातुन सरु, वो बड़े अच्छे इंसान भी थे, अपनी कोई भी बात नि धड़क बोलते थे, और इस उमर में जाना भी कुछ अजीब सा लगा, तो क्या बोल सकते हैं, बस मैं पर्वान सही पर अपना करोना के उनक्यादमा कुसांती थे, और ऐसे लोगों को इतनी जल्दी मत बुलाओ इस वर्ट, क्योंकि अभी बहुत कुछ कुछ करना था, इस इंड़ेस्टी को बहुत आसा थी उन तो कि मैं सिदार्द बाबा के मां से भी मिला था, जर फाइनल में में गया था तो, बड़ी प्यारी है वो, और मां हम सब हैं आपके संथ, बिल्कुल आपने से रहिए कि हाँ, एक बेटा गया है, ठीक है, अब इस वर को क्या मंजूर था नहीं जानता हूं, बट बहुत सार प्रातना करूना की भगवान, ऐसे अच्छे लोगों को और इतने जंदिमत बलाएं, यह धरती सुनी सुनी हो जाती है, थैंक यू